Good morning students. Students, हम हिस्ट्री का थर्ड चैप्टर रीड कर रहे थे, Nazism and rise of Hitler, जिसमें कि हमने अभी तक सबसे पहले पढ़ा था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के रिगार्डिंग, कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब हुआ था, हालांकि इसमें देखिए पहले सेकंड वर्ल्ड वॉर के रिगार्डिंग दिखाया हुआ है कि सेकंड वर्ल्ड वॉर में किन किन के बीच में युद्ध हुआ था, अलाइड पावर्स और जो एक्सिस पावर्स थी उनके बीच में। इसके बाद हमने birth of Weimar Republic, means हम पीछे चले गए थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था उसके बाद क्या जर्मनी में चेंजेस हुए थे, कि वहाँ पर वेमर रिपब्लिक यानी कि वहाँ पर एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को सेटअप किया गया था। ठीक है, कुछ समय तक वो वहाँ पर रही। उसके बाद देखिए जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था उसके क्या इफेक्ट्स हुए थे, कि लोगों की लाइफ पर क्या क्या असर पड़ा था उसके बारे में, इकोनॉमिक क्राइसिस के बारे में हमने पढ़ा था कि इकोनॉमिक क्राइसिस काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर जनरली उस समय इकोनॉमिक जो थी कंडीशंस काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई थी। इसके बाद हमने पढ़ा था डिप्रेशन के ईयर्स कि उसके बाद इकोनॉमी काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी, तो पूरी तरह से महामंदी आ गई थी पूरे वर्ल्ड में। इसके बाद है हिटलर, कि हिटलर का राइज होना स्टार्ट हुआ। हिटलर का राइज जो हुआ था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद हिटलर का राइज होना स्टार्ट हुआ। उसने अपनी पावर्स को बढ़ाया, उसने एक नाजी पार्टी बनाई और उसके पास पावर आने के बाद उसने वहाँ से डेमोक्रेसी को ख़त्म कर दिया गया था। उसके रिगार्डिंग हमने डिस्कस किया। फिर वहाँ पर उसने रिकंस्ट्रक्शन मीन्स दोबारा से वहाँ पर कुछ चेंजेस करने की कोशिश की थी। वर्ल्ड में भी चेंज हुआ था और उसने भी वहाँ पर कुछ चेंजेस की, और जिसके आगे चलते जब उसने वहाँ पर रिकंस्ट्रक्शन किया तो वो आगे जाकर सेकेंड वर्ल्ड वॉर में चेंज हो गया था। अब नाजी की सोच यहाँ पर दिखा रखी कि नाजी की सोच क्या थी। जनरली वो जो जर्मनी के लोग थे उनको टॉप पे मानते थे और ज्यूज़ वगैरह तो इनको नीचे मानते थे। ठीक है, अब रेशियल स्टेट की उसके ऊपर रेस के ऊपर उन्होंने कंट्री को वहाँ पे बनाया था, जिसमें कि आर्यंस को टॉप पे रखा जाता था। ठीक है, तो ये चीज़ें पड़ी थी। फिर यूथ, जो वहाँ के यूथ लोग थे उसको जर्मनी ने अपनी आइडियोलॉजी के बारे में बताना स्टार्ट किया, यानी कि जो उसकी सोच थी, हिटलर की सोच थी, वो लोगों के ऊपर थोप दी गई, बच्चों के ऊपर। उनके रिगार्डिंग कुछ स्ट्रिक्ट रूल्स बनाए गए कि जिन्हें सभी को फॉलो करना था। अब आता है the Nazi cult of motherhood, कि मदर्स के रिगार्डिंग जो नाजी की क्या सोच थी, यानी कि जो हिटलर था उसकी क्या सोच थी। देखिए, childrens were told that women were different from man and hence the fight for equal right was wrong. कि जनरली जो हिटलर था, नाजीवाद था, उन्होंने ये बताया बच्चों को कि जो वीमेंस है वो मैन से डिफरेंट है, अलग है, और वो इक्वल राइट्स के लिए जब स्ट्रगल करती हैं तो वो गलत है, यानी कि वो मेल्स को ऊपर रखना चाहते थे और फीमेल्स को नीचा मानते थे, एंड वो डिस्ट्रॉय सोसाइटी, और अगर उन्हें इक्वल राइट दिए गए तो सोसाइटी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। Boys were taught to be aggressive, boys को बोला गया कि भी एग्रेसिव, आपको थोड़ा सा उग्र होना है। मैस्कुलिन एंड स्टील हार्टेड, कि स्टील हार्टेड मीन्स आपको किसी पर दया नहीं करनी है।
While girls were told to become mother, और गर्ल्स को बोला कि आपको mother means as a mother बनना है, and rear pure blooded Aryan children, और जो आप जो बच्चे हों वो पूरी तरह से आर्यंस हों, यानी कि आपको सिर्फ जो जर्मनी के लोग हैं उनसे ही आपको मैरिज करनी है, जो अदर लोग हैं ज्यूज वगैरह उनसे आपको मैरिज वगैरह नहीं करनी है। In 1933 women who were who bore undesirable children were punished. अब जिनके बच्चे थे मीन्स जो जर्मनी के जो लोग थे उनके बच्चे नहीं थे और दूसरे ज्यूज वगैरह के थे, उन वीमेंस को पनिश किया गया, और जिनके जर्मन आर्यंस बच्चे ही थे उन वीमेंस को उन्होंने अवॉर्ड किया, मीन्स उनको बेनिफिट्स दिए गए। All Aryan women who deviated the code of conduct were condemned and punished. और जितने भी वीमेंस थी जर्मनी की, जिन्होंने भी इसका जो कोड ऑफ कंडक्ट उन्होंने जो रूल्स बनाए थे उनको फॉलो नहीं किया, उन्हें कंडेम किया गया और उन्हें पनिश किया गया। ओके, अब इसके बाद आता है एक्ट ऑफ प्रोपेगेंडा, कि मीन्स प्रचार का क्या तरीका अपनाया उन्होंने, कैसे प्रचार किया, अपनी आइडियोलॉजी को लोगों तक उन्होंने कैसे पहुंचाया। Nazi never use the words kill और मर्डर, कि नाजी ने कभी भी किल और मर्डर वर्ड्स का यूज़ नहीं किया अपने, जहाँ पर भी वो कोई स्पीचेस वगैरह देते थे उनमें किल और मर्डर का वर्ड का यूज़ नहीं किया। अब वो अलग-अलग तरीके से उनको बोलते थे, जैसे मास किलिंग, कहीं ज़्यादा लोगों को एक साथ मारा जा रहा है तो उन्हें स्पेशल ट्रीटमेंट के नाम से कि भाई स्पेशल ट्रीटमेंट किया जाएगा, यानी कि इसका मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मारा जाएगा। फाइनल सॉल्यूशन, जो ज्यूज़ के लिए फाइनल सॉल्यूशन मीन ज्यूज़ को मारने के लिए। इसके अलावा इथोसनासिया फॉर द डिसेबल्ड के लिए, सिलेक्शन एंड डिसइंफेक्शंस, मीन्स ये अलग-अलग वर्ड्स अलग-अलग चीज़ों के लिए यूज़ किए जाते थे। Evacuation means deporting population to gas chambers. Evacuation का मतलब था कि जो पॉपुलेशन है उन्हें गैस चैम्बर में ले जाना, यानी कि उनके वहाँ पर मारना एक गैस चैम्बर में। तो ये उन्होंने डिफरेंट वर्ड्स को यूज़ किया गया था। Nazi ideology began to spread everywhere. अब नाजी की जो आइडियोलॉजी थी, जो विचारधारा थी, हर जगह फैलाई जाने लगी अलग-अलग तरीक़ों से। People believe that Nazism would bring prosperity, कि लोगों को ये विश्वास था कि नाजिज्म जो है उनके लिए एक प्रॉस्पेरिटी लाएगा, यानी कि उन लोगों को डेवलप करेगा। जबकि काफ़ी जो लोग थे वो मानते Nazism का अपोज करते थे, नाजीवाद का अपोज करते थे, ठीक है। और braving police repression and death, और जनरली जो ऐसे होते थे उनको मार दिया जाता था। तो उन्होंने मतलब अलग-अलग तरीक़ों से प्रचार करना स्टार्ट किया। अब है Holocaust. After the war ended Nazi practices trickled out Germany.
Which was defeated. कि देखो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जर्मनी हार गया था और नाजी की जो वहाँ पर तरीके यूज़ किए जाते थे वो सारे धीरे धीरे ख़त्म होने लगे। World became to know about horror suffered by Jews and other undesirables. अब पूरा वर्ल्ड को ये मालूम होने लगा कि भाई जब नाजी जर्मनी में ना हिटलर का रूल था तो वहाँ के जो ज्यूज़ वगैरह थे या और दूसरे लोग थे जिनको कि वो हिटलर पसंद नहीं करता, उन लोगों के साथ किस तरह से ट्रीटमेंट किया जाता था, किस तरह से मीन्स उनको पनिश किया जाता था। Jews wanted the world to remember the sufferings, कि ज्यूज चाहते थे कि पूरे वर्ल्ड को इसके बारे में मालूम होना चाहिए। They had endured during Nazi killing operations also called Holocaust, कि कि उनको जब नाजी उनको वहाँ पर किलिंग ऑपरेशन चलते थे, मीन्स नाजी का जब वहाँ पर रूल था हिटलर का, तो उनके साथ किस तरह से ट्रीट किया जाता, किस तरह से उनको मारा जाता, तो उसे होलोकास्ट कहा जाता था कि बड़ी संख्या में लोगों को मारना है। When the war seemed lost, the Nazi leadership distributed petrol to it, कि जब नाजीवाद को लगा, हिटलर को लगा कि भाई वो हार रहे हैं अब, द नाजी लीडरशिप, तो नाजी की जो लीडरशिप थी, उनके नेता थे, उन्होंने क्या किया कि जहाँ पर भी उनके खिलाफ एविडेंसेस थे नाजीज के खिलाफ, कि जिनसे ये मालूम पड़ता कि भाई जो हिटलर ने ऐसा किया ऐसा किया, इस तरह के रूल्स बनाए थे, इस तरह से लोगों को उन्होंने टॉर्चर किया था, तो इस तरह के जितने भी एविडेंसेस थे उन लोगों ने क्या किया, उन सभी पर पेट्रोल डालकर यानी कि उनको पूरी तरह से तबाह कर दिया ताकि किसी को इसके बारे में कोई खबर ना मिले। ठीक है, तो ये जनरली ये चैप्टर था। तो इस चैप्टर में जनरली हमने पढ़ा था कि नाजीवाद क्या होता है और हिटलर का राइज कैसे हुआ था। ठीक है, तो हिटलर ने किस तरह से जर्मनी पर रूल किया, कैसे लोगों को पनिश किया, तो पूरा इसमें जर्मनी के रिगार्डिंग एक पर्टिकुलर जर्मनी कंट्री के रिगार्डिंग बताया गया है और वहाँ का जो रूलर उस समय था हिटलर, उसके बारे में बताया गया है, उसका क्या तरीका था, किस तरह से लोगों को वो टॉर्चर करता था, ठीक है, क्या उसने रूल्स बनाए थे, तो इन सभी के बारे में ये चैप्टर दिया गया है। ओके स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स एक बार इसको दोबारा से आप रीड कीजिएगा, ठीक है, जिससे कि ये चीज़ें और आपको क्लियरली समझ में आ जाए। ये मेनली आपके नोट्स हैं जिनके बारे में भी आपको मालूम होगा। ठीक है, तो इस चैप्टर को ठीक ढंग से पूरी अच्छी तरीके से एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। इसके बाद फिर मैं इसके जो वन मार्क्स के एम सी क्यूज़ वगैरह है वो आपको मैं सेंड करने शुरू कर दूंगा। Okay students, thank you.